जो वादा किया वो निभाना पड़ेगा। ये हम या कोई बॉलीवुड के सिंगर नहीं बल्कि कर्नाटक की जनता अपनी चुनी हुई कांग्रेस सरकार से कह रही है। आप सोच रहे होंगे कौन से वादे, तो आपको बता दें वही वादे जिन्हें अपनी 5 गारंटी का नाम देकर कांग्रेस ने कर्नाटक में सत्ता हासिल की। अब वादे से मुकरना कांग्रेस की कोई नई आदत तो नहीं है, परंतु इस बात को कर्नाटक की जनता को कौन समझाए। हाँ, कर्नाटक की जनता को ये बात शायद राजस्थान और मध्य प्रदेश की जनता समझा सके, लेकिन नमस्कार, मैं हिमांशी, स्वागत है आपका the pamphlet में। कांग्रेस को अपने वादों से मुकरने की आदत है या नहीं, इस पर हम बाद में बात करेंगे। पहले कर्नाटक से सामने आए कुछ वीडियोस देख लेते हैं।
ಆರ್ಡ್ರಲ್ಲ, ಅವ್ರು ಬಂದ ತಕ್ಷಣ ಹೇಳಿದಾರೆ, ನಾವು ಕಟ್ಟಲ್ಲ. ಅವ್ರ ಹತ್ರ ಇಸ್ಕೊಳ್ರಿ, ನಮ್ಮ करंट ಬಿಲ್ ಎಲ್ಲ ಅವ್ರ ಹತ್ರ ಇಸ್ಕೊಳ್ರಿ.
1ನೇ ತಾರೀಕಿಂದ ಇಲ್ಲ ಅಂತ ಹೇಳಿದಾರ.
ಹಾ.
ये सारे वीडियोस कर्नाटक के हैं, जहां कर्नाटक में बिजली के बिल को लेकर बहस चल रही है। और यही केवल कुछ वीडियोस नहीं, बल्कि कांग्रेस के सत्ता में आने के बाद कर्नाटक से आए दिन ऐसे कई वीडियोस सामने आ रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार कर्नाटक के कोप्पल, कलबुर्गी और चित्रदुर्ग जिलों के कुछ गांवों में लोगों ने बिजली के बिल भरने से मना करना शुरू कर दिया है। अब इसी से जुड़ा एक और वीडियो देखिए।
ಏನ್ 5 ಗ್ಯಾರಂಟಿಗಳು ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ, ಆ ಗ್ಯಾರಂಟಿಗಳನ್ನ ಕೊಡಕ್ ಮುಂಚೆ ಅವ್ರು ಯೋಚನೆ ಮಾಡಬೇಕು. ಇವತ್ತು ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಸರ್ಕಾರ ಬಂದಿದೆ ಅಂದ್ರೆ 5 ಗ್ಯಾರಂಟಿಗಳನ್ನ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ.
इस वीडियो में व्यक्ति ये बोलता नजर आ रहा है कि हमने कांग्रेस को वोट दिया था क्योंकि उन्होंने मुफ्त बिजली देने का वादा किया था, अब हम कोई भी बिल नहीं देंगे। ये कहकर हमें मूर्ख बनाने का कोई मतलब नहीं है कि कैबिनेट को फैसला करना है या कुछ प्रतिबंध है। siddaramaiah और डीके शिवकुमार ने हमें स्पष्ट रूप से कहा है कि कांग्रेस के सत्ता संभालने के बाद बिलों का भुगतान ना करें। कर्नाटक में बिजली बिल के भुगतान को लेकर जनता और सरकार के बीच जो घमासान चल रहा है, इससे ये बात तो साफ है कि कांग्रेस का चुनावी कैंपेन कितना असरदार था। जनता को लुभाने के लिए कांग्रेस ने वादे तो किए कि अगर वो सरकार बनाती है तो 200 यूनिट बिजली फ्री देगी, और पहली ही कैबिनेट मीटिंग में इसे पास भी कर दिया गया, परंतु अपनी टर्म्स एंड कंडीशंस नहीं बताई। ऐसे ही पहले कहा कि हर महिला को बस में फ्री चलने दिया जाएगा, लेकिन चुनाव जीतने के ठीक बाद डीके शिवकुमार ने राजदीप से कह दिया था कि पहले देखना होगा कि किसे चाहिए, जिसे फ्री राइड चाहिए उसी को दिया जाएगा, लेकिन पहले ऐसे महिलाओं की पहचान की जाएगी। अब अगर टर्म्स एंड कंडीशंस ही बता देते तो मार्केटिंग कैसे करते। लेकिन कांग्रेस के ये झूठे वादे केवल बिजली के बिल तक ही सीमित नहीं हैं, बल्कि चुनाव कैंपेन के समय अपनी मार्केटिंग के लिए कई वादे किए जिनमें अब शर्तें भी लगाई जा रही हैं। जैसे कहा गया था कि हर अनएम्प्लॉयड ग्रेजुएट को प्रतिमाह 3000 रुपए मिलेंगे, लेकिन अब कांग्रेस सरकार का कहना है कि ये केवल उन छात्रों पर लागू होता है जो इस वर्ष पास हुए हैं। तो जो पहले पास हुए थे वो ग्रेजुएट नहीं थे, और अगर पहले ग्रेजुएट हुए लोग ग्रेजुएट नहीं थे तो उन्हें चुनाव प्रचार के समय ही बता देना चाहिए था ना। कांग्रेस के नेता चुनाव से पहले भी ये कह सकते थे। चुनाव प्रचार के दौरान उन्होंने इस योजना की घोषणा सभी के लिए की और अब उनका ये कहना है कि वो इसे सड़कों पर चलने वाले किसी को भी नहीं दे सकते। यानी चुनाव में खूब दावे किए गए, वादे किए गए, लेकिन आखिर में यू टर्न भी मार लिया और अब जनता से धैर्य रखने की बात कर रहे हैं। शायद कांग्रेसी ये भूल गए हैं कि ये पब्लिक है, सब जानती है। यहां तक कि कर्नाटक की जनता ने कांग्रेस को नोटिस तक दे दिया है कि हमें 200 से ज्यादा यूनिट की बिजली की जरूरत नहीं पड़ती, तो इलेक्ट्रिसिटी बिल जनरेट ना करें। अब जब कांग्रेस को कर्नाटक की जनता से नोटिस पीरियड मिल गया है तो अपनी 5 गारंटी योजना को लागू करने में कांग्रेस को मशक्कत तो करनी ही होगी। वहीं हिंदुस्तान टाइम्स की एक रिपोर्ट के मुताबिक एक IAS officer का कहना है कि सरकार पहले से ही किसानों के लिए विभिन्न योजनाओं के लिए प्रतिवर्ष 14,508 करोड़ रुपए की सब्सिडी का भुगतान कर रही है। बिजली आपूर्ति की औसत लागत 9 रुपए 12 पैसे है। सरकार को हर महीने घरेलू उपभोक्ताओं को 3,848 MU बिजली मुफ्त देनी होगी, जिससे उन्हें 3,509 करोड़ रुपए प्रति माह और 42,108 करोड़ रुपए सालाना खर्च होंगे। ऐसे में राज्य पर ये आर्थिक बोझ क्या कांग्रेस नियम और शर्तों के जरिए पूरा करेगी या इन वादों से पूरी तरह ही मुकर जाएगी, ये देखना अभी बाकी है। तब तक के लिए आप देखते रहिए the pamphlet. धन्यवाद।